हेलो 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 मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? I hope सब मस्त हैं, ज़बरदस्त हैं। हम कर रहे हैं आपका Module 1 इंट्रोडक्शन है ना, for your first paper that is fundamentals of business laws and business communication. Yes, तो हमने लास्ट सेशन में बातचीत करी थी लेजिस्लेचर, अभी करंट सिनेरियो में आ गए थे। हमारा मिडी एंशिएंट पीरियड, मिडीवल पीरियड और ब्रिटिश एरा हो गया था डन। अब हम पोस्ट इंडिपेंडेंस के बारे में बातचीत कर रहे हैं, जब कॉन्स्टिट्यूशन का क्या रोल है उसके बारे में, में हमने आर्टिकल 79 से चालू किया था, जहाँ पे सेंटर का है बात है। फिर आर्टिकल 168 में स्टेट की बातचीत देखी। यस, और हमने आगे बढ़ते हुए पावर टू लेजिस्लेट भी जाना था। यस, पावर टू लेजिस्लेट भी हमने बातचीत करी थी, जहाँ आर्टिकल 246 और स्केड्यूल 7 को भी जाना था। यस, या now let's move forward and let's talk about introduction of bill. आज का सेशन यहाँ से चालू करते हैं, ठीक है। कोशिश करेंगे मेजॉरिटी आज कवर हो जाए और एक छोटा सेशन लास्ट नेक्स्ट सेशन करके फिनिश करेंगे। दो आज का और एक और सेशन लगाएँगे, हमारा इंट्रोडक्शन Module 1 हो जाएगा ख़त्म। और फिर हम हमारे को 4-5 क्लासेस लगेंगे कम्युनिकेशन वाला यूनिट करने के लिए, कम्युनिकेशन वाला मॉड्यूल करने के लिए। Okay, so stay with me. बाकी सारे यूनिट्स, चाहे वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट हो या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट हो, वो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, ठीक। तो चलो इंट्रोडक्शन ऑफ बिल चालू किया जाए। कैसे होता है इंट्रोड्यूस बिल, क्या प्रोसेस है? हमने समझा था कि एक ड्राफ्ट बना, वो ड्राफ्ट लोकसभा राज्यसभा में गया, वहाँ से दोनों हाउसेस का ओके आया, प्रेसिडेंट के पास गया, प्रेसिडेंट ने भी अपना एसेंट दिया, उसके बाद पब्लिक ओपिनियन में आया। ये सब बातें हमने पढ़ी है। पब्लिक ओपिनियन जिस तरीके से अपना इनपुट देगी, अगर लगेगा कुछ चेंजेस की ज़रूरत है तो वो चेंज होगा, and then an act will be formed, correct. इसी तरीके से हमारा प्रोसेस है। आर्टिकल 107 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में लोकसभा और राज्यसभा की बातचीत हैगी, ओके, ताकि लॉ बनाया जा सके, लॉ फॉर्मुलेट किया जा सके, एक लेजिस्लेटिव प्रपोजल लाया जाता है जिसे हम बिल का नाम देते हैं। अब ये प्रोसेस क्या है लॉ बनाने का? पहले ये जो बिल है दोनों इधर या तो हाउस ऑफ पार्लियामेंट में, इधर हाउस ऑफ पार्लियामेंट में, चाहे लोकसभा राज्यसभा में, पहले किसी भी हाउस में लगा सकते हैं और वहाँ से होके आ जाएगा तो नेक्स्ट हाउस में लिया जाएगा। ओके, अब bill can be introduce either by a minister और a member other than minister. तो हम क्या बोल रहे हैं, एक मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकता है ये बिल दोनों हाउसेस के सामने, या कोई other than a member of who is a minister also can. In the former case, मतलब जब एक मिनिस्टर लेकर आ रहा है bill, it is called a government bill.
जब एक मिनिस्टर लेकर आ रहा है बिल, प्रेजेंट कर रहा है, उसको उस समय हम बोलते हैं गवर्नमेंट बिल। और अगर कोई अदर देन मेंबर लेकर आ रहा है, मतलब लेटर केस में, it is known as private members bill. क्या बोल रहे हैं कि एक बिल इंट्रोड्यूस किया जा रहा है दोनों हाउसेज में, वहाँ से ओके होगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा। बट ये दोनों हाउसेज में प्रेजेंट तो कोई करेगा ना इस बिल को, कौन करेगा ये बिल प्रेजेंट? तो जब बिल एक मेंबर लेकर आ रहा है पार्लियामेंट का, तो ये बोलेंगे members bill, yes sorry government's bill बोलेंगे। और जब एक other than member of parliament introduce कर रहा है ये बिल को दोनों हाउसेज में, तो उसको प्राइवेट मेंबर्स बिल बोलेंगे। और आर्टिकल 107 बोलता है कि जब इंट्रोड्यूस होना है कोई बिल या पास होना है bill in order to form an a law subject to the provision of 109 article and 117 article with respect to money bill and other financial bills, a bill may originate in either of the two houses. हम क्या बोल रहे हैं? हम बोल रहे हैं आर्टिकल 107 के अंतर्गत जब भी कोई मेंबर इंट्रोड्यूस करता है बिल को in either of the Lok Sabha और राज्यसभा, तो इसको हम बोलते हैं गवर्नमेंट बिल। इसको हम बोलते हैं गवर्नमेंट बिल। तो जो ये बिल है इसी को हम बोलते हैं government bill. But let's say जो मेंबर इंट्रोड्यूस कर रहा है वो other than member of parliament है, अदर देन दिस मेंबर है, ठीक है, अगेन जाएगा दोनों हाउसेज में, लोकसभा में राज्यसभा में, तो ये बन जाएगा प्राइवेट पार्ट बिल, ठीक है ना। इसको हम क्या बोलेंगे? Private members bill, private members bill, okay. अब 107, आर्टिकल 107 के अंतर्गत जो हम बिल इंट्रोड्यूस कर रहे हैं वो किसके प्रोविजन के साथ अलाइन होना चाहिए? आर्टिकल 109 और 117, इनके प्रोविजन के अकॉर्डेंस में होना चाहिए। आर्टिकल 109 और 117, ठीक। और पहले लोकसभा में जा सकता है, फिर राज्यसभा में जा सकता है, या वाइस वर्सा भी किया जा सकता है, ठीक। आर्टिकल 100, अच्छा ये तो हो गया। A money bill is not introduced in council of states और राज्यसभा। आर्टिकल 109 इसके बारे में बात करता है। तो ये आर्टिकल 109 बात कर रहा है मनी बिल के बारे में और आर्टिकल 117 बात कर रहा है अदर फाइनेंशियल बिल्स के बारे में। हम क्या बोल रहे हैं, जब भी कोई मनी बिल है अंडर आर्टिकल 109 वो राज्यसभा में नहीं जाएगा, नॉट.
It is not introduced in the council of states, इसको हम राज्यसभा भी बोलते हैं, ऐसे आर्टिकल 109 बोल रहा है। ओके, आर्टिकल तेरह दशमलव तेरह क्लॉज ए बोलता है कॉन्स्टिट्यूशन का, मेंशन लॉ इंक्लूड्स, लॉ में ऑर्डिनेंस भी आ जाते हैं जो इमरजेंसी सिचुएशन में बन रहे हैं, बायलॉज भी आ जाते हैं, rules, regulation, notification, custom, usage, या किसी भी टेरिटरी में, let's say Gujarat की टेरिटरी में एनफोर्स होना है तो उसके अकॉर्डेंस में आ जाएगा। Therefore in times of these exigencies, article 123 president central level पर बात कर रहे हैं और हम ये ऑलरेडी फर्स्ट सेशन में बातचीत करके आए हैं, तो I am assuming कि आपको ये टॉपिक ऑलरेडी आता है, ठीक है। ऑर्डिनेंस आ जाता है during the time of ordinance, sorry during the time of recess. Okay, if at any time except when both the houses are in session, the president is satisfied the circumstance exist which render it necessary to make him immediate action, urgent situation है तो उस समय वो ऑर्डिनेंस पास कर देंगे। ओके, जैसे भी the the tenure of the ordinance can vary from six weeks to six months depending कि क्या सर्कमस्टांस है और सेशन में कब हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट वापस आ रहे हैं, वो भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। Similar powers government of state को मिली है आर्टिकल 213 में। हमने क्या पढ़ा था, आर्टिकल 123, आर्टिकल 213, ये आपस में चेंज हो रहा था, थ्री कांस्टेंट ही था। यहाँ पे सरकार जब स्टेट लेवल पे ऑर्डिनेंस पास हो रहा है तो वहाँ पर गवर्नर के पास पावर है, जैसे यहाँ पर in at the central level under article 123 जैसे प्रेसिडेंट के पास पावर है, ठीक है। वो टेरिटोरियल लिमिट में रहेगा, ऑफकोर्स जो स्टेट का है उसी पे ही लागू होगा। ओके, अब टू आर्टिकल 243 में हमने पंचायती राज के बारे में बात करी थी, ठीक है ना, with respect to rural India, power sharing local government के पास, ये है आर्टिकल 243। तो आर्टिकल 123, आर्टिकल 213 एंड आर्टिकल 243 ये हमें अपने दिल में, अपने दिमाग में उतार लेने हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Along with all the powers to formulate the laws, what becomes necessary is to amend the same over time. जैसे रिक्वायरमेंट है वैसे चेंज करना होगा। ऑर्डिनेंस को अगर लॉ में तब्दील करना है तो वो करना होगा, otherwise we will have to खारिज, उसको हटा देना पड़ेगा, ठीक है। आर्टिकल 368 बोलता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कि notwithstanding anything in this constitution, कुछ अगर मेंशन नहीं हो रखा है let's say constitution में, Parliament may in exercise of its constituent power amend by way of addition, variation, repeal in the constitution in accordance with the procedure laid down in the article. जैसे आर्टिकल में बताया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, वेरिएंस लाया जा सकता है। ये आर्टिकल कौन सा है? 368। ये आर्टिकल्स हमें याद करने होंगे।
आपको जैसे मैंने समझाया था कि एक एक्सेल शीट बना लीजिए, यहाँ पे एक्ट का नाम लिखिए, यहाँ पे आर्टिकल या सेक्शन का नाम लिखिए और वो किसको करस्पॉन्ड करता है ये बना लीजिए। I will try to share a sheet with you, okay, जहाँ हम, अ, जो इम्पोर्टेंट सेक्शन है आर्टिकल्स में शेयर करने की कोशिश करूँगी before your examination, but till then you should also do it. And if you have already done it, you can tag me on Instagram, disha.dua29 is my Insta ID. I will share your story on my story, on my handle. Okay, this is my Instagram handle. चलिए, however, with all these powers conferred, there are there is a risk कि अगर कुछ लाया गया, कुछ हटाया गया, there is a risk, no, कुछ certain law में या आर्टिकल 368 ने जो प्रोविजन दिया है, which are in the contravention of rights that are fundamental human survival with a dignified life and enhancement of the same. तो बेसिकली इस बात का डर ज़रूर था कि अगर जो लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में उसमें आप चेंजेस करना चाह रहे हो, let's say कुछ few people want to do it and वो प्रोसेस फॉलो कर लेते हैं और मान लेते हैं उससे कुछ जो बेसिक राइट्स है ह्यूमन राइट्स हमारे आर्टिकल्स में जो हमको दिए हैं, अगर वो हीन हो गए फिर क्या करोगे? तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने in Kesavananda Bharati and state of Kerala mention किया कि कोई भी अमेंडमेंट अगर ऐसी है, कोई भी ऐसा चेंज कर रहे हैं जो ह्यूमन राइट्स को, जो कॉन्स्टिट्यूशन में आप चेंज कर रहे हो वो कॉन्ट्रावीन कर रही है, ऑपोजिट जा रही हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स हैं, तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उसे कॉन्स्टिट्यूशन में आप इंक्लूड कर ही नहीं सकते। समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों? भेजे में जा रहा है? Very well. However, despite all such checks and balances, powers are trans transgressed and disputes arise. चाहे कुछ भी कह लो, लड़ाइयाँ तो होंगी। In order to seek the correct understanding and validity of the law, the bylaw concerned, uh, we approach the court. ज़्यादातर सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर रहता है ताकि जो भी, अ, सिचुएशन है जिसमें हम चेंजेस ला रहे हैं उसके क्या प्लस हैं और क्या माइनस, और अगर जो बेसिक फंडामेंटल राइट्स हैं ह्यूमन बीइंग की, अगर उस पर क्वेश्चन आ रहा है, of course it will become unconstitutional. ठीक है, तो आप, आप सबके लिए क्वेश्चन एक स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Which article in the Constitution of India 1950 has the provision for introduction of bill in the Parliament of India? Is it Article 119? अब Article 119 का तो provision है मनी बिल के साथ, है ना, मनी बिल के साथ, बट ये तो नहीं है answer. Article 141, no, that's also not correct. Article 243 में तो लोकल गवर्नमेंट को ऑर्डिनेंस पास करने के बारे में बात कर रखी है।
तो रह क्या गया article 107, and that's the right answer. Article 107 में इंट्रोडक्शन किया जाता है बिल का, either by a member of the parliament or somebody other than the member of the parliament. If it is by the member of the parliament, it becomes a government bill, otherwise it is private members bill, है ना। और एक सौ उन्नीस, सॉरी, एक सौ नौ के अंदर हम बात करते हैं मनी बिल के बारे में और अदर फाइनेंशियल बिल्स के बारे में बात करते हैं 117 आर्टिकल के अंतर्गत। I hope this is all clear to everybody. Article 107. Moving forward, money bill is introduced in which house of the parliament? Rajya Sabha में मनी बिल नहीं जाता है, ऐसा आर्टिकल 109 बोल रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ काउंसिल ऑफ पीपल में जाता है, काउंसिल ऑफ स्टेट में नहीं जाता है। Yes, and therefore the answer becomes A to this question. ठीक है, under which article can we amend the provisions of the constitution of the article? कहाँ कर सकते हैं? 245 में नहीं है, 254 में नहीं है। अब इन दोनों में आपको कंफ्यूजन हो सकता है, but it is over a period of time, जैसे जैसे हम पढ़ते जाएँगे, अपने कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करते जाएँगे और रिविजन करते रहेंगे, मल्टीपल एमसीक्यू सॉल्व करते रहेंगे, उतनी बार हम इसको याद कर लेंगे कि आर्टिकल 368 बात करता है provision of constitution for the amendment in the constitution. But ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होना चाहिए। ठीक, समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों? बहुत बढ़िया। चलिए, प्राइवेट बिल क्या है? जो प्राइवेट मेंबर का बिल है, जो other than member of, uh, parliament introduce कर रहा है उसे प्राइवेट बिल बोलेंगे। Other than minister, introduced by citizen, private company, private a bill relating to affairs, no. The answer to this question is what? आ रहा है ना समझ में? चमका रहा है ना टॉपिक कि हम पढ़ रहे हैं उसके थ्रू हम क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पा रहे हैं, कर पा रहे हैं ना? बहुत बढ़िया। चलिए ना, इंपॉर्टेंट क्या है? The judiciary has been established under the constitution of India 1950 as an institution of last resort. मतलब जब कुछ नहीं काम कर रहा है तो सरकार दुहाई हो for a for common public as well as all legal entities under the law. इसमें सरकार चाहे सेंट्रल लेवल पर आ जाए चाहे स्टेट लेवल पर आ जाए, सब कुछ इंक्लूड होता है। Okay, the Supreme Court of India is the apex institution. Apex means supreme, इसके ऊपर कोई नहीं है। In the hierarchy, followed by the high court in the respective states and followed by the subordinate courts. तो हम कैसे बोल रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट है, उसके नीचे हाई कोर्ट है स्टेट लेवल पे, और उसके नीचे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स है। सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के अंदर ही आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और बाकी कोर्ट्स आ जाते हैं। ओके, तो highest court is the apex court and that is What? इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। Is it high court, supreme court, international court of justice और session court? You have to give the answer to this question to me in the comment box. Okay, I'll wait for your comments for this question. Though इसका आंसर मैंने मेंशन ज़रूर कर रखा है आपकी नोट्स में, और ये नोट्स मैं आपके साथ law by CMA Disha Dua और टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दूंगी, तो टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए। चलिए अब हायरार्की ऑफ कोर्ट समझते हैं इंडिया में कैसे चलता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे बता रखा है, सबसे एपेक्स कोर्ट क्या है, सुप्रीम कोर्ट, फिर स्टेट लेवल पे हमारे पास है हाई कोर्ट, और उसके नीचे आ जाते हैं हमारे पास सबॉर्डिनेट कोर्ट्स। ओके, कैसे बोल रहे हैं हम, सुप्रीम कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, ठीक है, फिर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट एंड सबॉर्डिनेट कोर्ट्स, जिसके अंदर सिविल कोर्ट्स भी आ सकते हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स भी आ सकते हैं। ऐसे ही हमारे पास स्पेशल ट्रिब्यूनल्स हैं, जैसे कि डेट एंड रिकवरी ट्राइब्यूनल है, या uh, उसके अंदर भी debt and recovery appellate tribunal है, या तो भी नेशनल कंपनी हमारे पास N C L A T है और एन सी एल टी है। तो बेसिकली ट्राइब्यूनल बनाया जाता है जहाँ पे हम एक पूरा process of no civil court या क्रिमिनल कोर्ट को अब हटाते हुए, जनरल क्रिमिनल केसेस या नहीं आते हैं, सिविल नेचर के केसेस आते हैं, service tax related, customer law से रिलेटेड कुछ ट्राइब्यूनल्स बन रखे हैं, वो भी इसी कोर्ट सिस्टम के अंदर हमारे पास आते हैं। ओके, तो यहाँ पर क्या बोला है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमको क्या बताया है, सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम है जिसका पिरामिड स्ट्रक्चर है। सबसे कम बातें सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच रही है, बट जो उन्होंने बोल दिया वो फाइनल है। Which constitute different types of courts, जिस सबके पास अपनी अपनी पावर है डिपेंडिंग ऑन their jurisdiction और टायर। तो जो ढांचा बन रखा है हमारे करंट लीगल सिस्टम का, वो किसने दिया है, कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने दिया है। कहाँ कहाँ दे रखा है, part four and part six, part four of sorry part five and part six, sorry guys, part five आ रहा है चैप्टर फोर के अंदर, पार्ट सिक्स आ रहा है पार्ट फाइव के अंदर, तो माइनस वन करके आपको याद रखना है। पार्ट फाइव आ रहा है chapter four of Supreme Court of India and chapter six आ रहा है, सॉरी पार्ट सिक्स आ रहा है chapter five of high courts and chapter six of subordinate courts. इसको याद करते हैं थोड़ा सा मेरे साथ। क्या बोल रहे हैं हम, हम बोल रहे हैं हमारे पास है पार्ट five and part six. Part five है chapter six of Supreme Court and part six है chapter five of High Court and six of District Court. ये अगर हम याद कर पा रहे हैं तो we are sorted with this one कि जो ढांचा है, जो फ्रेमवर्क है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वहां पर जो legal system currently lay down किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हमारे संविधान में, वो बता रखा है कहाँ पर part four and part six, part four of chapter five of Supreme Court of India and part six of chapter five of High Court and chapter six of District Court. ठीक है, आसान है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा समय जरूर देना पड़ेगा। ओके, अगर समय नहीं देंगे तो ये हम याद नहीं कर पाएंगे। और अपेक्स कोर्ट के साथ शुरू करते हैं जो कि हमारे Supreme Court, it is the apex court of India. तो हमने क्या बोला, chapter sorry part five of chapter four of Supreme Court of India, and there it is, chapter four part five Supreme Court of India. Okay, and the article is what? Article 124 से आर्टिकल 147 ये अंदर हमारा लीगल सिस्टम जो करंटली प्रिवेलिंग है as per Constitution of India 1956 1950 बता रखा है। ओके, हमने क्या बोला, सब हाईएस्ट कोर्ट कौन सा है? सुप्रीम कोर्ट है, एपेक्स कोर्ट है ना जुडिशियल सिस्टम में, जिसमें कौन सा चैप्टर है? चैप्टर है फोर, पार्ट है फाइव, आर्टिकल है वन ट्वेंटी फोर से वन फोर्टी सेवन। ओके, यहाँ पर एक चीफ जस्टिस है, तो टोटल थर्टी थ्री प्लस वन है ना, ये हम ऑलरेडी पढ़ के आए, टोटल थर्टी फोर है करंटली। शुरुआत हुआ था सेवन प्लस वन से, आज है थर्टी थ्री प्लस वन। एक हमारे पास चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और बाकी सारे जो प्रेसिडेंट द्वारा जज अपॉइंट किए जाते हैं वो हैं। ठीक, अब सुप्रीम कोर्ट की क्या पावर्स हैं गाइस, सुप्रीम कोर्ट की के फंक्शंस क्या क्या हैं? ये एक्ट करता है as a guardian, guardian of the constitution, जो कि प्रोटेक्ट करता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि कोई ऐसे चेंजेस ना हो जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो। सुप्रीम कोर्ट एक गारंटर जैसे बिहेव करता है कि फंडामेंटल राइट्स हमारी हीन नहीं होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट एक सोल अथॉरिटी भी है, जो भी कोई भी अगर डिस्प्यूट हो रहा है इलेक्शन से रिलेटेड, प्रेसिडेंट में, वाइस प्रेसिडेंट में, तो उसका सोल्यूशन निकालेंगे। और सेंटर से रिलेटेड, मतलब स्टेट से रिलेटेड में हाई कोर्ट आ जाएगा, सेंटर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो चली जाती है सुप्रीम कोर्ट के पास और हाईएस्ट कोर्ट है को, कोर्ट है अपील के लिए। मान लेते हैं कोई सबॉर्डिनेट कोर्ट से, कोई सिविल कोर्ट से, कोई डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से कोई चीज़ गई तो वाले हाई कोर्ट जाएगी और फिर सुप्रीम कोर्ट जाएगी, बट सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया वो फाइनल है। But yes there is there are in certain cases, जैसे लाइफ सेंटेंस के केस में या डेथ सेंटेंस के केस में प्रिसाइजली प्रेसिडेंट का रोल आ जाता है, उतनी बातें हम कर नहीं रहे हैं अभी के लिए, ठीक है। ऐसा आपने सिविक्स में पढ़ा है क्योंकि। चलिए हमने क्या बोला, दो जुरिस्डिक्शन है अपन के पास यहाँ पर, दो नहीं, हमारे पास कुछ पावर्स है सुप्रीम कोर्ट की, जैसे original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate jurisdiction, advisory jurisdiction, punishment for contempt and review of jurisdiction. कुछ बातचीत हमें यहाँ पर बता रखी है। ओके, क्या है ये एक एक करके समझते हैं। Let's understand one by one precisely about how does this entire concept work. Okay, तो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है? आर्टिकल 131 बोलता है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के बारे में, जहां पर अगर कोई डिस्प्यूट है, कोई लड़ाई है, ओके, तो जो कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, ये डिस्प्यूट किस किस के बीच में है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर एक या एक से ज़्यादा स्टेट, या फिर दो या दो से ज़्यादा स्टेट, या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और कुछ स्टेट्स एक साइड पर और बाकी स्टेट्स दूसरी साइड पर। तो हमारे पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की पावर किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास है। जैसे दो भाइयों में लड़ाई हो रही है तो मम्मी पापा सॉल्व करेंगे, ऐसे ही जब सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक स्टेट के साथ या कुछ स्टेट के साथ या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और कुछ स्टेट एक साइड है, दूसरी स्टेट से दूसरी साइड, इस केस में ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की पावर किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास है। इतनी आसान है, सिर्फ नाम है ना, थोड़ा डराने वाले हैं बट डरने वाली बात है नहीं। फिर अपन कैसा है, रिट जुरिस्डिक्शन। मान लेते हैं कोई पर्सन है, okay, any person to the has the right to approach the court against the violation of fundamental rights. जैसे मान लेते हैं मेरे पास है राइट टू मूव, है ना, मान लेते हैं मुझे रोक रहा है कोई जना राइट टू मूव, मेरी बेसिक राइट फंडामेंटल राइट से मुझे कोई रोक रहा है, whatsoever is the person who is stopping me to do that, I can approach through a writ petition Supreme Court के पास। ओके, ये हमको कहाँ बता रखा है? पार्ट थ्री में बताया हुआ है, as expressly provided under article 32, expressly मतलब वर्ड्स में बयां कर रखा है, which guarantees constitutional remedies in form of writ, कि आप रिट पिटीशन फाइल कर दीजिए and we are going to provide a solution. ये किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास। तो दो जुरिस्डिक्शन पढ़ लिए हमने अभी तक, एक है हमारे पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, दूसरी है हमारे पास writ jurisdiction. And you have to give me a moment, it is becoming very very hot. Let me adjust the temperature of my AC. Give me a moment.
Okay, now let's talk about appellate jurisdiction. जैसे मैंने अभी अब थोड़ी देर पहले बात बताया है आपको कि अगर अपील करनी है, अगर आप नीचे कोर्ट से सेटिस्फाइड नहीं हो तो आप हाईएस्ट कोर्ट जो जा सकते हो वो सुप्रीम कोर्ट है। Highest court of appeal, the Supreme Court has the power to hear all appeal against any order जो हाई कोर्ट ने दिया है। ये बात हम मोरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष जो आपका minor section 11 of Indian Contract Act है वहां भी बातचीत करके आए। यहाँ पे स्पेसिफिकली बता रहे हैं ये पावर है सुप्रीम कोर्ट के पास। और तीन पावर पढ़ ली, original jurisdiction, writ jurisdiction and appellate, appellate jurisdiction. ठीक है, अब बात करते हैं एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन की। मान सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट को एडवाइस दे सकते हैं। किसको? प्रेसिडेंट को एडवाइस दे सकते हैं अगर कोई इंपॉर्टेंट पब्लिक क्वेश्चन है, जैसे भी requirement. Punishment for contempt under Article 129 of Constitution, the Supreme Court of India and the High Court of India of each, uh, state under Article 215 of the Constitution of India are declared as court for record, court of record with power to punish the contempt of itself. मान लेते हैं आपको कोर्ट ने कुछ बोला करने को और आपने वो फॉलो नहीं किया, तो आपने you have, you are now found guilty as for the contempt of the court, court की तौहीन करी है। उस केस में सुप्रीम कोर्ट के पास और हाई कोर्ट के पास रिस्पेक्टिव आर्टिकल्स के अंदर मिल रखी है पावर। सुप्रीम कोर्ट के पास जो आर्टिकल है जहां पर पनिशमेंट फॉर कंटेम्प्ट है वो है आर्टिकल 129, और जहां हाई कोर्ट के पास पावर है for the contempt of court is article 215। So we have two articles when we are talking about from the perspective of Supreme Court and from the perspective of High Court. Supreme Court के लिए बात कर रखी है आर्टिकल 129 में और हाई कोर्ट के बारे में बात कर रखी है आर्टिकल 215 में। ओके, अभी याद करने पड़ेंगे आर्टिकल्स, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। ठीक, रिव्यू जुरिस्डिक्शन भी पावर है सुप्रीम कोर्ट के पास। आर्टिकल 137 बोल रहा है कि जो अपने खुद के जजमेंट्स हैं या ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट के, उसे रिव्यू भी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। ऐसा नहीं है कह दिया ना बस कह दिया, दैट कैन बिड नो, कह दिया ना बस कह दिया नहीं होगा। ओके, सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश हुआ था कब? 26 जनवरी 1950 को, जब हम रिपब्लिक डे हमारा सेलिब्रेट होता है। Establish on the article 1241 of the constitution. उस समय हमारे स्ट्रेंथ ऑफ सुप्रीम कोर्ट की जजेस थी 8, बोले तो 7 प्लस 1, जैसे कि हमने डिस्कस किया। इस समय 33 प्लस 1 है, जहाँ एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, बाकी सारे वो जजेस हैं जो हमारे प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट करे गए हैं। Currently strength is 34 like I said, and here we have 33 plus 1. यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स में बने हैं, हमारे मॉड्यूल में भी दे रखे हैं, इसलिए मैं भी लेकर आई हूँ आपके लिए। Yes, when was the Supreme Court of India established? 26th of January 1950. Even if we do not see the options, we know the answer is this one.
Yes, okay. Now fundamental rights are mentioned in which part of the Constitution of India? Particle part 2, part 3, part 9, part 12. It is not these two, but part 3, part 3 में fundamental rights mention करी गई हैं। ये important है, इसे हम यहीं से learn कर लेंगे just in case पीछे हमने नहीं भी किया था learn. Okay, fundamental rights part 3 में बता रखी है। चलिए अब हाई कोर्ट की ओर चले। Shall we move forward with High Court? Yes ma'am. तो आइए देखेंगे हाई कोर्ट क्या है। 25 हाई कोर्ट्स हैं, स्टेट है ना, स्टेट्स पर अपन क्या हाई कोर्ट्स हैं, टोटल 25 हाई कोर्ट्स हैं हमारे पास इंडिया में। High court second highest court है, सुप्रीम कोर्ट के बाद हमारे पास हाई कोर्ट आते हैं हायरार्की में, जो कि कहाँ बता रखे हैं, sorry, part 6 chapter 5, part 6 chapter 5, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने, हमारे संविधान ने बोल रखा है ये पावर्स हाई कोर्ट के पास हैं, and therefore it is written as bestowed, bestowed upon high court. हमारे पास जैसे, अ, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट के पास थी, ऐसे यहाँ पर भी है। रिट जुरिस्डिक्शन जैसे सुप्रीम कोर्ट के पास थी, वैसे यहाँ पर भी है। अपील, अपीलिएट जुरिस्डिक्शन जैसे सुप्रीम कोर्ट के पास थी, वैसे यहाँ पर भी है। ओके, अब तीन और जुरि-, तीन और पावर्स थी सुप्रीम कोर्ट के पास apart from original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate jurisdiction, है ना। वहाँ पे और कौन कौन सी पावर थी? एक तो हमारे पास रिव्यू करने की जुरिस्डिक्शन थी, यस। उसके अलावा हमारे पास, अ, दो और कौन कौन सी जुरिस्डिक्शन थी? उसके अलावा हमारे पास जुरिस्डिक्शन थी एडवाइजरी की और पनिशमेंट ऑफ कंटेम्प्ट की। पनिशमेंट ऑफ कंटेम्प्ट तो हमने, अ, हाई कोर्ट का भी हमने वहीं पे ही पढ़ लिया था, इसलिए वो यहाँ पर मेंशन भी कर रखा है। कौन सा आर्टिकल था हमारे पास? सुप्रीम कोर्ट का जो आर्टिकल था वो था आर्टिकल 129, और जो हाई कोर्ट का था पनिशमेंट के लिए वो था आर्टिकल 215, आर्टिकल 215। वहां पर एडवाइस दे सकते थे प्रेसिडेंट को, बट वो यहाँ पर नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे रिव्यू कर सकते थे, वो भी यहाँ पर नहीं है। तो जो बातें हमने सुप्रीम कोर्ट के साथ कही थी वो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं दिख रही हैं कि अगर कोर्ट का, अ, कोई नो लड़ाई चल रही है, वहाँ पे सेंटर की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की लड़ाई चल रही थी किसी एक स्टेट के साथ, एक से ज़्यादा स्टेट के साथ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एक उस स्टेट एक साथ है, दूसरी दूसरी साइड है, यहाँ पे स्टेट की लड़ाई चल रही है। जब भी डिस्प्यूट फंडामेंटल राइट्स रिलेटेड है और यहाँ पे सेंटर और स्टेट के बीच में लड़ाई है, तो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन किसके पास है? हाई कोर्ट के पास। ऐसे ही रिट जुरिस्डिक्शन आर्टिकल 226 में बोल रहा है कि अगर किसी बंदे को ये लगता है कि उसकी जो बेसिक फंडामेंटल राइट्स है, ह्यूमन राइट्स, वो वायलेट हो रही है, तो वो हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकता है, और फिर यहाँ पे भी खुश नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट पे अपील लेके जा सकता है। ऐसे अगर कोई लोअर कोर्ट से हैप्पी नहीं है तो वो हाई कोर्ट के पास जा सकता है, और फिर हाई कोर्ट से भी हैप्पी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट पे अपील लेके जा सकता है।
चाहे सिविल नेचर का हो चाहे यही क्रिमिनल नेचर का हो। फिर पावर टू कंटेम्प्ट तुमने आर्टिकल 215 में देख ही लिया है। अब इसके अलावा एक और पावर है जो हाई कोर्ट के पास है, वो कौन सी है? आर्टिकल 227 में बोल रखा है, Constitution empowers all high courts to practice superintendence over all the courts and tribunal. तो मान लेते हैं कोई डेट एंड रिकवरी ट्राइब्यूनल है तो उस पर किसकी सुपरिटेंडेंस है? हाई कोर्ट की। अगर कोई सिविल कोर्ट है, let's say district civil civil court है, कोई सबॉर्डिनेट कोर्ट है, सिविल भी हो सकता है क्रिमिनल भी हो सकता है, तो इसके ऊपर कौन जाएगा? सबॉर्डिनेशन किसका रहेगा? कि जैसे दादाजी का सबॉर्डिनेशन है पापा पे, let's say, ठीक है, उसी तरीके से हाई कोर्ट का सबॉर्डिनेशन है on all the lower courts, okay, including tribunals. Moreover article 228 में बता रखा है high court can transfer any of the pending cases before a subordinate court to itself if it involves a substantial question of law. कोई नीचे केस चल रहा था और उसको लग रहा है कि भाई सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ है, इसको हाई कोर्ट अपने पास ले लेगा। तो हमने पढ़ी छह पावर सुप्रीम कोर्ट की। चलिए मेरे साथ साथ बोलेंगे कौन कौन सी है? Original jurisdiction, writ jurisdiction, appeal jurisdiction, advisory jurisdiction, review jurisdiction and power to contempt. यहाँ पर हाई कोर्ट में हमने पांच um, आपकी पावर्स देखी। फर्स्ट थ्री तो सेम है, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन सेम है, रिट ज्यूरिसडिक्शन सेम है और अपील ज्यूरिसडिक्शन भी सेम है। जो फिफ्थ वहां पर थी वही यहाँ पर है, पावर टू कंटेम्प्ट। बट जो फोर्थ है वो यहाँ डिफर हो गई है, वो है पावर ऑफ सबॉर्डिनेशन या सॉरी पावर ऑफ सुपरिटेंडेंस। ये पावर ऑफ सुपरिटेंडेंस जहाँ आर्टिकल 227 और 228 के बारे में बातचीत करी गई है। सुपरिटेंडेंस है ऐसा आर्टिकल 227 बोल रहा है। और मान लेते हैं कोई question of important question of law चल रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ चल रहा है किसी लोअर कोर्ट में, तो अपने आप ही हाई कोर्ट अपने अपने पास वो वो वाले केस को लेकर आ सकती है। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे। जो दस नंबर का पेपर आपको दिख रहा है, मतलब पांच क्वेश्चन जो लगभग आने वाले हैं वो इन टॉपिक से आ सकते हैं। Okay, which which article of Constitution of India has the power to power to certain petition of violation of fundamental rights. Fundamental rights में अगर वायलेशन हो रही है तो कौन से आर्टिकल में इसके बारे में बात हो रखी है? आर्टिकल बत्तीस, दो सौ छब्बीस, दो सौ छब्बीस एंड बत्तीस या तीन सौ छप्पन अगर वायलेट हो रही है तो दोनों आर्टिकल जो दो सौ छब्बीस में भी और आर्टिकल बत्तीस में भी बातचीत इसके बारे में बात हो रखी है। पिटीशन एक क्वेश्चन दिया हुआ है, कंटेंट में नहीं दिया हुआ है तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसी को यहीं पर लर्न कर लेना है। कंटेंट में हम इस बारे में बातचीत नहीं कर कर आए हैं बत्तीस, but it is important for us to remember क्योंकि किताब में दिया हुआ है। अब लोअर और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को भी जान लेते हैं, आइए पढ़ते हैं आगे। आर्टिकल नहीं सॉरी पार्ट।
six, chapter six of district court, या हम बोल सकते हैं सब सबॉर्डिनेट कोर्ट्स। कहाँ पर पावर दे रहा है? कॉन्स्टिट्यूशन का सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को पावर दे रहा है। These courts are established and controlled by high court. बहुत सारे फैक्टर्स हैं। लोअर सबॉर्डिनेट कोर्ट्स का स्ट्रक्चर दो में डिवाइडेड है, एक है हमारे पास क्रिमिनल कोर्ट, एक है अपन के पास सिविल कोर्ट। ठीक है, अगर मैं क्रिमिनल और सिविल कोर्ट को अब डिटेल में समझती हूँ, समझाती हूँ आपको, तो अब आने वाला है आपको मजा। आइए देखेंगे क्या है हमारे पास। ये हम पहले बात कर रहे हैं क्रिमिनल जस्टिस की, तो कहाँ से चालू करेंगे? जो हमारे आ, कैसे हमने बोला, supreme court, high court, subordinate courts, subordinate courts के अंदर civil sorry criminal court, yes, supreme court, high court. अब जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं, यहाँ पर हम बातचीत कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन जज एंड एडिशनल सेशन जज। उसके अंदर हमारे पास आते हैं असिस्टेंट सेशन जज, उसके अंदर आता है chief judicial magistrate and chief metropolitan magistrate. Chief judicial magistrate के अंदर है judicial magistrate of first class, और ऐसे यहाँ पे है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। फिर इसके नीचे judicial magistrate second class and special judicial magistrate आ जाते हैं। तो इसको याद कैसे करेंगे, आइए देखेंगे। पहले तो हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है। अगर कोई हाई कोर्ट से खुश नहीं है या अपील लेकर जाना चाहता है तो वो सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकता है। ऐसे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को क्या बता रखा है, जब मैं क्रिमिनल स्ट्रक्चर डिस्कस कर रही हूँ एट सबॉर्डिनेट लेवल, इसको हम बोल रहे हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। क्या बोल रहे हैं हम इसको? हम बोल रहे हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एंड सेशन, ऐसे कोर्ट छोड़ देते हैं इसको, ऐसे बोलते हैं डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज एंड एडिशनल सेशन जज। क्या बोल रहे हैं हम? डिस्ट्रिक्ट एंड स्पेशल जज एंड एडिशनल स्पेशल जज। ठीक है, अगर कोई यहाँ से भी खुश नहीं है तो यहाँ जाएगा। अब इसकी हायरार्की कैसे है, how is the hierarchy below it? यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेशन जज, एडिशनल सेशन जज है। अब इसको भी असिस्ट कर रहे होंगे एक असिस्टेंट सेशन जज। सेशन में चल रहा है ना, सेशन बोलते हैं, जो लोअर होते हैं ना सेशन जज बोलते हैं। और असिस्टेंट सेशन जज, इस असिस्टेंट सेशन जज के एक साइड है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, एक है चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। तो चलो आओ यहाँ पे देखेंगे, यहाँ क्या है, असिस्टेंट सेशन जज।
असिस्टेंट सेशन जज के ऊपर है ये। अब यहाँ पे दो बन रखे हैं, क्या है? चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। ठीक है, अब यहाँ पर हमारे पास है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और उसके नीचे ही सेकंड क्लास है और इधर स्पेशल जुडिशियल स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट है। ठीक है, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और स्पेशल, और मेट्रोपॉलिटन के नीचे सिंपल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है। इसके नीचे कौन है? स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। तो ये वाला स्पेशल यहाँ पर भी है, बट पहले कैसे है? यहाँ पर पहले है chief judicial magistrate of first class, एक साइड सेकंड क्लास है, दूसरी साइड ये स्पेशल जुडिशियल मजिस्ट्रेट है। जैसे यहाँ पे स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है ना, वैसे यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है, स्पेशल नहीं है एक्चुअली, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है, ऐसे ऐसे लिखते हैं। ठीक है, फिर से एक बार याद करते हैं क्या बोल रहे हैं हम। ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है, फिर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज है एंड स्पेशल जज है। ठीक है, क्या क्या बोले हमने? हमने डिस्ट्रिक्ट एंड स्पेशल जज एंड एडिशनल स्पेशल जज है, डिस्ट्रिक्ट एंड स्पेशल जज एंड एडिशनल सेशन जज है। ठीक है, अब इनके अंदर असिस्टेंट स्पेशल जज है, इसके अंदर दो हैं, chief judicial magistrate and chief metropolitan magistrate. Chief judicial magistrate के अंदर भी हमारे पास है chief judicial magistrate of first class, chief judicial magistrate of second class and special judicial magistrate. और यहाँ पे चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के अंदर तो हमारे पास मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है। हो गया याद? Are we able to remember this? Yes, now I didn't, I don't think अभी डिफिकल्ट होगा आपके लिए। क्रिमिनल जस्टिस है, इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे एक बार, खुद बना लेंगे, खुद बना लेंगे। जब तक हम खुद नहीं बनाएँगे, कहते हैं ना आप ना मरिए स्वर्ग ना चाहिए। अगर अपन को क्लियर करना है अपना CMA Foundation तो खुद बनाना पड़ेगा एक बार। ठीक है, हम क्या बोल रहे हैं? Section six criminal procedures code, CPC बोल, सॉरी सीआरपीसी बोलते हैं। क्रिमिनल में सीआरपीसी होता है और जब ये सिविल हो जाता है तो सीपीसी हो जाता है। प्रिस्क्राइब कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ चार classes of criminal courts, court of session, court of metropolitan magistrate, court of judicial, chief judicial magistrate and executive magistrate. Total चार बोल रहा है। कौन कौन से हैं? कौन कौन से हैं हमारे पास? कोर्ट ऑफ सेशन, ओके, फिर हमारे पास है कोर्ट ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, फिर हमारे पास है court of chief judicial magistrate and फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट भी है। ओके, शुरुआत करते हैं कोर्ट ऑफ सेशन के साथ। हर एक स्टेट में सेशन डिवीजन है with each of them having a court of session, जो कि कौन प्रिसाइड कर रहा है? It is basically, uh, who is on the, uh, basically क्या बोलते हैं इसको, um, let me just quickly try to recollect the name. Presiding, presiding बोलते हैं, वही लिखा हुआ है यहाँ पे, जैसे प्रिसाइडिंग पीओ बोलते हैं, presiding officer. It is presided by whom? It is presided by session जज। हमने क्या पढ़ा? District session and additional session, और उसके नीचे असिस्टेंट सेशन, और उसके नीचे यहाँ पे चीफ जुडिशियल, यहाँ पे चीफ मजिस्ट्रेट, और उसी के अकॉर्डिंग ये बना भी रखा है। तुमने ऊपर बात कर रहे हैं सेशन जज या फिर डिस्ट्रिक्ट जज या फिर एडिशनल सेशन जज बोल सकते हैं। ये हमारे कोर्ट ऑफ सेशन वाले लोग हैं। कौन अपॉइंट कर रहा है? हाई कोर्ट अपॉइंट कर रहा है, जो ये सबॉर्डिनेट कोर्ट के अंदर है। The court has the power to try any criminal matter and pass any punishment authorised by law, but the punishment of death penalty has to be confirmed by high court. Death की बातचीत, डेथ की पेनल्टी जो है वो ये सेशन जज नहीं दे सकता है, ठीक है, ये सेशन कोर्ट नहीं दे सकता है। सेशन कोर्ट में प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन है? सेशन जज है। Okay, then is court of metropolitan magistrate. ये एक स्पेशल कोर्ट है जो कि स्टेट गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करती है कंसल्ट हाई कोर्ट से करके, क्योंकि जैसे हाई कोर्ट ही सेशन कोर्ट बना था, उसी तरीके से ये हाई कोर्ट ही स्पेशल कोर्ट बना रहा है जो कि आपका metropolitan court of metropolitan magistrate है। Okay, that is areas with population more than one million. यहाँ से बन सकता है एग्जाम में क्वेश्चन कि मेट्रोपॉलिटन कोर्ट्स कहाँ बनते हैं, जहाँ पे एक मिलियन से ज्यादा, दस लाख से ज्यादा लोग रहते हैं, वो वहां पर आपका कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट बनता है, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट बनता है। These courts are subordinate to session courts. हमने जैसे बोला ना यहाँ पे supreme court, high court, district session and additional session जजेस, फिर असिस्टेंट सेशनल जजेस, यहाँ पर आपका चीफ जुडिशियल है, यहाँ पे चीफ मजिस्ट्रेट है। तो चीफ मजिस्ट्रेट आ रहा सेशन के नीचे ही है ना, उसी के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। Okay, it can pass any punishment authorise. यहाँ पे भी डेथ पेनल्टी नहीं हो सकती, जैसे यहाँ पे डेथ पेनल्टी नहीं थी, यहाँ पर भी डेथ पेनल्टी नहीं हो सकती। And penalty of life imprisonment और imprisonment for term of more than seven years, यहाँ पर ऐसी बातचीत नहीं करी हुई थी। तो अगर सेशन कोर्ट में सात साल से ऊपर वाली बात भी हो सकती है और लाइफ इम्प्रिजनमेंट वाली बात भी हो सकती है, बट डेथ वाली नहीं हो सकती। बट जब मैं मेट्रोपॉलिटन में आ जाती हूँ तो ना तो यहाँ पे डेथ वाली बात हो सकती है, ना सात साल से ज़्यादा सजा वाली बात हो सकती है, और ना ही लाइफ इम्प्रिजनमेंट की बात हो सकती है।
ओके, यहाँ पे एक्सेप्ट है, except death penalty, penalty of life imprisonment and imprisonment for more than 7 years not allowed, except है ये। Okay, this is court of metropolitan magistrate. अब court of chief judicial magistrate इस तरह जैसे सेशन के नीचे ये था वैसे ही सेशन के, जैसे सेशन के नीचे मेट्रोपॉलिटन था जहाँ पे 10 लाख से ज़्यादा लोग थे, 1 मिलियन से ज़्यादा लोग थे, उसी तरीके से यहाँ पे चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, अ, का कोर्ट आ जाता है। अगेन ये स्टेट बना रहा है हाई कोर्ट के साथ बनाकर। Establish number of courts of the judicial magistrate, यहाँ पे एक फर्स्ट क्लास वाला है, एक सेकंड क्लास वाला है। फर्स्ट क्लास वाला जुडिशियल मजिस्ट्रेट और फर्स्ट क्लास है और सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट या चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सीजीएम द्वारा हेड करे जाते हैं, चाहे फर्स्ट क्लास वाला हो चाहे सेकंड क्लास वाला। ओके, ये भी पनिशमेंट दे सकते हैं except death penalty, life imprisonment and 7 साल से ज्यादा वाला। तो सेशन कोर्ट तो डेथ पेनल्टी नहीं दे सकता, उसके लिए हाई कोर्ट ही जाना पड़ेगा। बट चाहे मैं चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के बारे में बात करूँ, चाहे मैं, अ, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के बारे में बात करूँ, तो 7 साल से ज्यादा की बात, लाइफ इम्प्रिजनमेंट की बात और डेथ पेनल्टी की बात यहाँ नहीं होती है। ओके, फिर हमारे पास एक, these courts can pass, अच्छा तो बोल लिया अपन ने। फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के बारे में बात करते हैं, जो पावर्स और फंक्शंस हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के आर मोर और लेस एडमिनिस्ट्रेटिव इन नेचर। ठीक है, हम लॉ और ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए एग्जीक्यूटिव चाहिए होते हैं। They are appointed by respective state government और इनकी job, uh, essential job is not as a judicial officer. Judicial officer ये कहीं ना कहीं नहीं है, खाली ये स्टेटमेंट दे देंगे, पूछ लेंगे कौन से वाले जज हैं क्रिमिनल में, इट इज एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। समझ में आया गाइस? डिफिकल्ट नहीं है, बस थोड़ा सा समय देना है। ओके, डिफिकल्ट नहीं है, बस थोड़ा सा समय देना है। आइए फिर क्या बन गया, which is the lowest court of approach in criminal matter. Lowest court हमारे पास, अ, इधर चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है और उसके उधर चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट है। तो मुंसिफ कोर्ट नहीं, chief judicial magistrate okay, session court नहीं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नहीं। I think the answer would be with the option that we have would be chief judicial magistrate. ठीक है ना, जैसे हमने क्रिमिनल कोर्ट के बारे में देखा वैसे ही सिविल कोर्ट के बारे में भी देख लेते हैं। ओके, सिविल कोर्ट में क्या है, जैसे सुप्रीम कोर्ट वहाँ था वैसे यहाँ पे है, जैसे हाई कोर्ट वहाँ था वैसे यहाँ पे भी है, जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सेशन कोर्ट वहाँ था वैसे यहाँ पर भी है, वहाँ पे एडिशनल सेशन कोर्ट था वैसे हम बात यहाँ कर नहीं रहे। फिर उसके नीचे हम असिस्टेंट, अ, अ, सेशन कोर्ट के बारे में भी बात नहीं कर रहे हैं। फिर हमने वहाँ बात की थी चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट और चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, वो भी यहाँ पर नहीं डिवाइडेड है। यहाँ पे डायरेक्टली हम चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के नीचे जो फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास था उससे डिवाइड कर रखा है, और वहाँ पे भी court of small cause for metropolitan cities है एंड, uh, मुंसिफ कोर्ट्स और कोर्ट ऑफ सब, uh, सब जज 3 क्लास आ जा रहे हैं। ये लर्न करना है हमारे को। तो munsif court is there in civil court and not in criminal court.
क्या बोला? Supreme court, high court, district या फिर सेशन, उसके नीचे हम इस वाली साइड है, मेट्रोपॉलिटन वाली साइड नहीं है, हम इधर वाली जुडिशियल वाली साइड है। जुडिशियल वाली साइड में पहले फर्स्ट क्लास है, फिर सेकंड क्लास है। सेकंड क्लास के नीचे एक साइड मुंसिफ है, दूसरी साइड थर्ड क्लास है, सॉरी मुंसिफ के साथ ही थर्ड क्लास है, एक side court of small causes of metropolitan city. Metropolitan city कौन सी है? जहाँ पे एक मिलियन बोले तो दस लाख से ज्यादा लोग रहते हैं। ठीक है, तो इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं भाई, लेट्स ड्रॉ इट टुगेदर। हम क्या बोल रहे हैं? Supreme court, high court, district या फिर सेशन कोर्ट। यहाँ पर हमने जुडिशियल मजिस्ट्रेट में नहीं बांटा, हमने यहाँ पे इसको बोल दिया chief judicial magistrate first class, फिर ऐसे ही सेकंड क्लास, फिर कोई स्मॉल मैटर्स हैं जहाँ पर मेट्रोपॉलिटन सिटीज के बारे में बात कर रखे हैं, तो मतलब जब बोले तो जहाँ दस मिल लाख या एक मिलियन से ज़्यादा लोग हैं, और दूसरी तरफ हमारे पास मुंसिफ कोर्ट है या फिर थर्ड क्लास वाले हो सकते हैं जज। ओके, सब जज three class, court of subordinate जज class, court of subordinate जज क्लास वन, कोर्ट ऑफ सबॉर्डिनेट है ये, कोर्ट ऑफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट नहीं है, क्या है? कोर्ट ऑफ सबॉर्डिनेट जज, first class, second class and third class, court of subordinate जज। ठीक है, इतनी बात हमें याद करनी पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हाईएस्ट है। जब मैं civil court, highest civil court के बारे में बात कर रही हूँ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, स्टेट में हाई कोर्ट ही है और कंट्री में हमारे पास सुप्रीम कोर्ट ही है, तो ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये की वर्ड है for you to understand that we are talking about civil court in here. Okay, as well as administrative powers जो कि सुपरिटेंडेंस की आ जाती है बहुत अपीलिएंट और ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की। आर्टिकल 233 बोल रहा है कि कैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अपॉइंट होते हैं, कौन करेगा? It is appointed by whom? It is by the governor. जैसे सुप्रीम कोर्ट में प्रेसिडेंट थे। Okay, with high court in every district और मोर देन वन डिस्ट्रिक्ट। ये कोई सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं हमारे पास डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जहाँ पे जुरिस्डिक्शन रहेगी पिक्यूनरी या टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में, सब जज है, एडिशनल सब जज है एंड मुंसिफ कोर्ट्स है। इसलिए जुडिशरी कंपैरिजन जब हम कर रहे हैं कोर्ट सिस्टम में इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है of the state that not only act as a watchdog of democracy but also as a guardian for constitution. तो वॉचडॉग तो है ही, बट गार्जियन भी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। कौन? ये सारे सबॉर्डिनेट जजेस, ये सबॉर्डिनेट कोर्ट्स।
Am I clear guys? Yes. So it is evident, साफ साफ दिख ही रहा है, प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है, सामने से दिख रहा है कि स्ट्रॉन्ग बेस अगर है हमारे पास तो एफिशिएंसी प्रूवन है, है ना। एक ढांचा जुडिशरी सिस्टम बढ़िया बना हुआ है जो कि इंडिपेंडेंट भी है, इम्पार्शियल भी है और आइडियल है एक बड़ी कंट्री जैसे इंडिया के लिए, ताकि इंश्योर किया जा सके कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है हर एक लेवल पर एकदम स्टार्टिंग जड़ से ही, starting from the grass root ठीक हो। ओके, तो हाईएस्ट सिविल कोर्ट डिस्ट्रिक्ट में क्या है? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है या सेशन कोर्ट बोल सकते हैं जिसे, but session court district court के अंदर ही आता है तो हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोलेंगे। ओके, नाउ ट्राइब्यूनल सिस्टम क्या है इंडिया में, इसके बारे में ऐसे करते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे ट्राइब्यूनल कोर्ट के बारे में, ठीक है, जहाँ पे एडीआर, कंसिलिएशन एटसेट्रा के बारे में बात करेंगे और इस टॉपिक को करेंगे फिनिश। तो जैसे हमने लगभग एक घंटा आज सेशन दिया, ऐसे ही एक घंटे का सेशन हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे and we will be done with this chapter as well. Okay, for now guys, अगर अभी तक आपने नहीं ज्वाइन किया है, if you haven't yet join law by CMA Disha Dua Telegram group, तो कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई दिक्कत परेशानी है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में बात कर सकते हैं और अपना प्यार दे सकते हैं, because this is what motivates me to keep coming every in every class with the best of content. Okay, and, uh, आप मेरे से टेलीग्राम पर भी बात कर सकते हैं। I share the notes there as well. For now I take your leave. This is your friend and your teacher CMA Disha Dua signing off for now and today. Bye bye.